तो यार रिसेंटली ऐसा लग रहा है कि रेसलमेनिया के बाद Seth Rollins के लिए WWE के पास कोई प्लान्स ही नहीं है, क्योंकि पिछले हफ्ते की मंडे नाइट रॉ पर हमने देखा Seth Rollins आए और बिना बोले चले गए,
और कल की मंडे नाइट रॉ पर तो हमें वो नज़र ही नहीं आए पूरे शो पर।
मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि यार रॉ पर Seth Rollins की टक्कर का कोई भी सुपरस्टार इस टाइम पे नजर नहीं आ रहा है। आप खुद देखो, बॉबी लैशली इस टाइम पे ब्रॉन्सन रीड के साथ में बिजी हैं और मे बी बैकलैश के अंदर इन दोनों का ही मैच होने वाला है। वहीं Kevin Owens, Sami Zayn and Matt Riddle busy हैं Solo Sikoa and the Usos के साथ में, और शायद हमें बैकलैश के अंदर एक six man tag team match देखने को मिल सकता है इन सुपरस्टार्स के बीच में। इसके अलावा कोडी रोड्स और ब्रॉक लेसनर का जो मैच है वो बैकलैश के लिए ऑफिशियल हो जाएगा आने वाले टाइम में। अब बचे जजमेंट डे के मेंबर्स, तो डेमियन प्रीस्ट और डोमिनिक मिस्टीरियो बिजी हैं रे मिस्टीरियो और बैड बनी की स्टोरी लाइन में। वहीं फिन बैलर तो मुझे नहीं लगता है कि Seth Rollins के अपोनेंट होने वाले हैं। इसमें बस एक नाम बचता है जो कि है एज का, बट उसके लिए इन दोनों सुपरस्टार्स में से किसी एक को हील होना पड़ेगा, क्योंकि दोनों ही सुपरस्टार्स रॉ पर इस टाइम पे फेस हैं। और एज की बात की जाए तो भाई रेसलमेनिया के बाद से वो नजर भी नहीं आए हैं रॉ पर। तो यार ड्राफ्ट से पहले मेरे को तो नहीं लगता है कि Seth Rollins के लिए कोई प्लान है WWE के पास।
हाँ, ऐसा हो सकता है कि WWE Logan Paul से रीमैच करवा दे बैकलैश के अंदर Seth Rollins का।
बाकी ये तो मेरी ओपिनियन है, आप लोगों की इसके ऊपर क्या राय है कमेंट में बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो।